हेलो मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आज की नई क्लास में। नई क्लास और नया चैप्टर। ये नया चैप्टर है principles of inheritance and variation. ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से नीट में हर साल प्रश्न आते हैं। दूसरी बात, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये चैप्टर हमसे रिलेटेड है। ये चैप्टर हमें बताता है कि हम अपने माता पिता जैसे क्यों हैं और उनसे डिफरेंस क्यों शो करते हैं। हमारा कोई कैरेक्टर हमारे भाई बहन से मिलता है तो कोई कैरेक्टर हमें हमारे किसी सगे रिश्तेदार से मिलता जुलता दिखाई देता है। ऐसा क्यों है? कोई कैरेक्टर हमें अपने दादाजी से मिला है तो कोई कैरेक्टर हमें अपनी दादी से मिला है, कोई कैरेक्टर हमें अपने मौसी जैसा दिखता है तो कोई कैरेक्टर अपने चाचा जैसा। ऐसा क्यों है? ज़्यादातर ये हम सोचते रहते हैं पर इनके जवाब हमें नहीं मिलते। तो आज इनके जवाब हमें मिलेंगे और वो इस चैप्टर से मिलेंगे क्योंकि ये चैप्टर बात करता है Inheritance की और वेरिएशन की। तो शुरू करते हैं एनसीईआरटी की पहले पेज से। एनसीईआरटी कहती है कि कभी आपको ये जानकर आश्चर्य हुआ है कि एलिफेंट हमेशा एक एलिफेंट के बच्चे को ही क्यों जन्म देता है, किसी और एनिमल को क्यों नहीं? या मैंगो का जो सीड है अगर हम उसको ग्रो करेंगे तो हमेशा मैंगो का ही प्लांट क्यों बनता है, कोई और प्लांट क्यों नहीं? ऐसे बहुत सारे प्रश्न आ सकते हैं मन में। फिर एनसीईआरटी कहता है कि offspring identical to their parent, और कभी-कभी ये अपने माता-पिता से डिफरेंट कैरेक्टर्स को भी शो करते हैं। कभी आपको ये जानकर सोचकर आश्चर्य हुआ है कि क्यों सिबलिंग्स यानी कि भाई बहन कभी-कभी एक जैसे में लगते हैं और कभी-कभी उनके बीच में डिफरेंस भी होते हैं। ऐसे कई सवाल जो हैं उनके उत्तर हमें मिलते हैं, उनके जवाब हमें मिलते हैं Biology की एक ब्रांच से जिसको हम कहते हैं जेनेटिक्स। जेनेटिक्स जो है, ये जो सब्जेक्ट है, ये डील करता है Inheritance और variation of character from parent to offspring. सबसे पहले यहाँ पे बात की गई है Inheritance की। तो inheritance is a process by which characters are passed on from parent to progeny, यानी कि Inheritance वह प्रोसेस है जिसके थ्रू कैरेक्टर्स जो हैं वो पास होते हैं माता-पिता से उनकी संतानों में। It is the basis of heredity. और वेरिएशन क्या है? Variation is the degree by which progeny differ from their parents, यानी कि वेरिएशन वह चीज है जिसके द्वारा बच्चे अपने माता-पिता से अलग होते हैं। फिर आगे एनसीईआरटी कहती है कि लगभग 8000 और 1000 बीसी के दौरान ही मनुष्य को ये पता चल गया था कि वेरिएशन का हिडन कारण है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इसलिए मनुष्य ने क्या किया, आर्टिफिशियली सेलेक्ट करके ऑर्गेनिज्म के बीच में ब्रीडिंग कराई। तो उन्होंने जो अच्छे कैरेक्टर वाले जो ऑर्गेनिज्म थे उनको सेलेक्ट किया और उनको डोमेस्टिक एनिमल्स में कन्वर्ट कर दिया। कन्वर्ट क्या क्या कई सारे सेलेक्ट करके ब्रीडिंग कराई, तब जाके वैसा कर पाए, पालतू जानवर बनाया। तो हमारे जो पूर्वज थे ना, उन्हें साइंटिफिक नॉलेज नहीं थी इन सब चीज़ों की, लेकिन फिर भी वह ज्ञानी थे और वह ये सब जानते थे, इसलिए वह ये सब कर पाए। तो ये हमारी एनसीईआरटी कहती है और आगे हमारी एनसीईआरटी में आते हैं ग्रेगोर मेंडल के बारे में। तो ये जो व्यक्ति हैं जिनकी तस्वीर आप देख रहे हैं, ये हैं ग्रेगोर मेंडल। इनका बड़ा योगदान है जेनेटिक्स में, क्योंकि इन्होंने ही जेनेटिक्स के बेसिक प्रिंसिपल्स को दिया था, यानी कि मूल सिद्धांतों को दिया था। ठीक है, इसलिए इनको उपाधि दी गई है फादर ऑफ जेनेटिक्स की। ये हैं जेनेटिक्स के पिताजी, क्योंकि इन्होंने ही जेनेटिक्स के मूल सिद्धांत को दिया था। तो चलिए इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं और फिर इनके एक्सपेरिमेंट्स के बारे में, इनके एक्सपेरिमेंट को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ग्रेगोर मेंडल, एनसीईआरटी का ही लाइन है ये, ग्रेगोर मेंडल कंडक्टेड हाइब्रिडाइजेशन, ये चीज ध्यान रखना, Gregor Mendel conducted hybridization experiment on garden peas for seven years and propose the law of inheritance in living organism. तो मेंडल ने क्या किया था, लगभग सात साल तक गार्डन पी, जो मटर हम घर पे खाते हैं ना, जिसकी सब्जी बनाते हैं, कभी पराठे बनाते हैं, वही वाली मटर, उस पर एक्सपेरिमेंट किया, हाइब्रिडाइजेशन कराया था और उसके बेसिस पर इन्होंने Inheritance के लॉस को दिया था। यहाँ पर जो ईयर है वो है 1856 टू 1863। ये प्रश्न अक्सर पूछा जाता है, मेंडल ने कितने सालों तक काम किया था और सन भी पूछ लेते हैं, तो इसको अपने नोट्स में नोट जरूर कीजिए। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं कि मेंडल के बारे में भी हमारा जानना जरूरी है कि मेंडल क्या थे, मेंडल ने क्या किया था। ठीक है, तो सबसे पहली बात कि मेंडल जो थे वह एक मॉन्क थे। मेंडल एक मॉन्क थे और उसके साथ-साथ उनका जो सब्जेक्ट था वो मैथ्स था। ठीक है, वो एक मैथमेटिशियन थे। मेंडल कौन थे? एक मैथमेटिशियन थे। अब ये बात मैंने आपको क्यों बताई, ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है, ये आगे आपको पता चलेगा। ठीक है, इसके साथ साथ इन्होंने, जैसे कि हमने ऑलरेडी इस बात को डिस्कस किया है कि सात सालों तक पी प्लांट पर काम किया था, तो हम यहाँ लिख सकते हैं he worked on, he worked on pea plant for seven years. ये आपको छोटे-छोटे नोट्स बना के रखने हैं। और पी प्लांट पर इन्होंने किया क्या, इन्होंने आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन कराया, ठीक है, आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन कराया। He performed artificial, he performed artificial hybridization on, on pea plant, ठीक है। इसके साथ साथ कि क्योंकि पी प्लांट जो है वो एक बाइसेक्सुअल प्लांट है, तो इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट के दौरान क्या किया था, इन्होंने इमेस्कुलेशन किया था एंड बैगिंग। क्या किया था, इमेस्कुलेशन एंड बैगिंग। इमेस्कुलेशन के दौरान इन्होंने क्या किया था, क्योंकि ये एक बाइसेक्सुअल प्लांट है तो इसमें मेल और फीमेल पार्ट दोनों होते हैं, तो इन्होंने इमेस्कुलेशन के टाइम पर फ्लावर में से रिमूव दी एंथर, एंथर्स को रिमूव कर दिया था, ठीक है। और उसके बाद जो स्टिग्मा होता है उसके ऊपर बैगिंग कर दी थी, क्योंकि अनवांटेड एंथर आके पॉलिनेशन ना कर दें। इन्होंने इमेस्कुलेशन क्यों किया था, क्योंकि इनको क्रॉस पॉलिनेशन कराना था। क्या कराना था, क्रॉस पॉलिनेशन कराना था, ठीक है। इसलिए उसके जो मेल पार्ट्स थे उनको रिमूव कर दिया, यानी कि मैस्कुलिन पार्ट्स को रिमूव कर दिया, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चूँकि हम जान चुके हैं कि मेंडल का जो एक्सपेरिमेंटल ऑर्गेनिज्म था वह गार्डन पी यानी कि पाइसम सैटिवम था, तो इन्होंने इसी को क्यों चूज किया, वाई क्वेश्चन है यहाँ पे, वाई पी प्लांट, कोई अदर प्लांट क्यों नहीं लिया? तो उसके पीछे के कई कारण थे, जिनमें सबसे पहला कारण था कि अगर हम डिप्लॉयड स्टेज की बात करते हैं, सबसे पहली बात तो ये डिप्लॉयड था, ये क्या था? डिप्लॉयड था। यानी कि हम बात करें टू एन, तो टू एन का मतलब यहाँ पर होता था फोर्टीन क्रोमोसोम, यानी कि यहाँ पे फोर्टीन होमोलोगस क्रोमोसोम्स थे। यानी कि अगर हम हैप्लॉइड की बात करें तो सेवन पेयर्स थे यहाँ पर क्रोमोसोम्स के। यानी कि ये मान लीजिए ये एक सेल है पी प्लांट की, और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं क्रोमोसोम की, तो ये देखो ये एक सेट हो गया होमोलोगस क्रोमोसोम का, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, ठीक है, सेवन नंबर ऑफ क्रोमोसोम, ये एक डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म था, ठीक है। उसके अलावा भी, ठीक है, दूसरा कारण ये था कि ये एक एनुअल प्लांट था। एनुअल प्लांट था यानी कि लाइफ साइकिल शॉर्ट थी, शॉर्ट लाइफ साइकिल, यानी कि लगभग वन ईयर के अंदर, यानी कि एक साल में ही, वन ईयर में, एक साल में हमें प्रोजेनी मिल जाते थे, ठीक है। दूसरा, तीसरा, ये एक बाइसेक्सुअल था, बाइसेक्सुअल प्लांट था, जिसकी वजह से इसमें क्रॉस पॉलिनेशन, तो हम आर्टिफिशियली क्रॉस पॉलिनेशन जो है वो हम आर्टिफिशियली करा सकते थे, और साथ ही साथ हम यहाँ पर सेल्फ पॉलिनेशन तो संभव ही था क्योंकि बाइसेक्सुअल है, ठीक है। इसके अलावा और क्या बात है, इसके अलावा जैसे कि हमने बताया कि बाइसेक्सुअल है इसलिए naturally, naturally self pollinating plant था, naturally self, naturally self pollinating plant है, बाइसेक्सुअल है और नेचुरली सेल्फ पॉलिनेटिंग प्लांट है। क्रॉस पॉलिनेशन जो है ये आर्टिफिशियली परफॉर्म किया गया था, ठीक है। इसके बाद ये large number of progeny produce कर सकता था, large number of progeny produce, अब जब large number of progeny produce होंगी तो क्या होगा? लार्ज डेटा मिलेगा। और जितना ज़्यादा लार्ज डेटा होगा उतने ही अच्छे हमें रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। ठीक है, जितना ज़्यादा प्रोजेनी होंगे हमें उतने ही ज़्यादा कैरेक्टर्स को, हम उतने ही अच्छे से कैरेक्टर्स को स्टडी कर सकते हैं। जैसे कि मान लो हमें किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पर लोगों की राय जाननी है, तो हम अगर 10-15 लोगों से राय लेंगे तो क्या होगा, वो एक एक्यूरेट हमारे पास डेटा नहीं होगा, एक्यूरेट रिजल्ट्स नहीं होंगे। इसके अलावा अगर हम ज़्यादा लोगों के साथ, हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार लोगों के साथ मिलकर एक पर्टिकुलर टॉपिक पर डिस्कस करेंगे तो हमें ज़्यादा एक्यूरेट इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो इसलिए large number of progeny produce कर सकते थे, यानी कि लार्ज नंबर ऑफ डेटा हमें मिला, इससे हम ज़्यादा अच्छे कंक्लूजन पे पहुँच सकते थे। ठीक है, next variation. Large number of variation are found in pea. Large number of variations are found in pea plant. ये बात भी हमें ध्यान रखनी है कि पी प्लांट में बहुत ज़्यादा वेरिएशंस हमें देखने को मिलते थे। एक बार देख लेते हैं क्या कह रहे हैं ये कि क्यों पी प्लांट को चूज किया। डिप्लॉयड था, नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो थे वो टोटल चौदह थे, यानी कि सात पेयर थे। एनुअल प्लांट था, शॉर्ट लाइफ साइकिल थी, बाइसेक्सुअल था, नेचुरली सेल्फ पॉलिनेटिंग प्लांट था, large number of progeny produce कर सकता था, जिसकी वजह से हमें ज़्यादा डेटा मिलता, हम ज़्यादा अच्छे कंक्लूजन पे पहुंचते। इसके अलावा इसमें बहुत ज़्यादा वेरिएशंस थे। ठीक है, अब देखो यहाँ पर आप यहाँ पर अगर हम पी प्लांट की बात करेंगे तो मेंडल ने क्या किया था बच्चों, सात कैरेक्टर्स को चूज किया था। पी प्लांट में सेवन कैरेक्टर्स को चूज किया था, जो कि थे sheath shape, sheath colour, flower colour, pod shape, pod colour, flower position, stem height. तो ये तो सेवन कैरेक्टर्स थे, लेकिन कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स जो थे वो फोर्टीन थे, यानी कि एक दूसरे के अल्टरनेट। अब यहाँ पर देखो कि जो शीट का शेप है वो राउंड भी है, रिंकल्ड भी है, शीट कलर येलो भी देखने को मिल रहा है और ग्रीन भी, फ्लावर का कलर वॉयलेट भी है, व्हाइट भी।
फुल जो पोट शेप है वो फुल भी है, कॉन्स्ट्रक्टेड भी है, ठीक है। पोट कलर ग्रीन भी है और येलो भी है। फ्लावर की पोजीशन एक्सियल भी आपको देखने को मिलती है और टर्मिनल यानी टिप पर भी आपको देखने को मिलती है। स्टेम हाइट हमें टॉल प्लांट भी यहाँ देखने को मिलते हैं और ड्वार्फ भी, ठीक है। तो मेंडल ने अपने एक्सपेरिमेंट के लिए चौदह, चौदह ट्रू ब्रीडिंग वेराइटी को चूज किया, ठीक है। ये क्वेश्चन आ जाता है कि मेंडल ने अपने एक्सपेरिमेंट के लिए 14 ट्रू वेराइटीज को चूज किया था, ठीक है, 14, ये याद रखना है, ठीक है। जहाँ पर 7 पेयर्स ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स थे, 7 पेयर्स ऑफ, ये जो है, ये जो आपको दिख रहे हैं ये 7 पेयर्स हैं, tall and dwarf, violet and white, axial and terminal, inflated and constricted, green yellow, round wrinkled, yellow green, और ये जो है ये 7 कैरेक्टर्स हैं, ठीक है। तो यदि बात की जाए, देखो ध्यान में रखने वाली बात है, बात की जाए टोटल नंबर ऑफ वेराइटीज कितनी थी, ट्रू ब्रीडिंग वेराइटीज कितनी थी, 14, कॉन्ट्रास्टिंग पेयर कितने थे, 7, टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर्स और ट्रेट्स कितने थे, 14, ठीक है। ये बात हमें ध्यान रखने वाली है। तो अगर हम बात करें कि ये प्योर वेराइटीज क्या होती हैं, यहाँ पर यदि हम बात करते हैं, ये जो मैं बता रही हूँ आपको, इनको नोट करते जाओ। तो ये जो वेराइटीज हैं ये क्या हैं, ये ट्रू वेराइटीज हैं, यानी कि ये होमोजाइगस हैं, ये सेवरल जनरेशन से इनमें सेल्फ पॉलिनेशन हो रहा है। क्या हो रहा है, सेवरल जनरेशन से इनमें सेल्फ पॉलिनेशन हो रहा है। ट्रू ब्रीड क्या बताता है हमें, प्योर लाइन, इनके अंदर कोई भी वेरिएशंस नहीं आ रहे हैं, ये क्या है, होमोजाइगस है, ठीक है। ये कैसे हैं, होमोजाइगस है, ठीक है। तो चलो अब आते हैं मेंडल के एक्सपेरिमेंट पर, ठीक है। अब आते हैं मेंडल के एक्सपेरिमेंट पर। यहाँ पर हमारी एनसीईआरटी में जो हेडिंग है वो है Inheritance ऑफ वन जीन। तो जो Inheritance ऑफ वन जीन है इसको हम मोनोहाइब्रिड क्रॉस भी कहते हैं। हम इसको समझेंगे मोनोहाइब्रिड क्रॉस से।
ठीक है, मोनोहाइब्रिड क्रॉस से समझेंगे और इससे हमें दो बेसिक प्रिंसिपल्स मिले थे, जो था लॉ ऑफ डोमिनेंस और लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। इसको हम आगे डिस्कस करेंगे, पहले हम मेंडल के एक्सपेरिमेंट को डिस्कस करते हैं। तो मेंडल ने क्या किया, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये सारे वेराइटीज यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये कैरेक्टर को कंटेन करने वाले वेराइटीज ही हैं। तो यहाँ पर मेंडल ने जो कैरेक्टर सेलेक्ट किया वो था स्टेम, स्टेम हाइट, और यहाँ पर इन्होंने दो प्योर वेराइटी ली, प्योर टॉल और प्योर टॉल और प्योर ड्वार्फ की। ठीक है, मेंडल ने क्या किया, दो प्योर वेराइटी ली, टॉल और ड्वार्फ, यानी कि लंबे और बौने। इसका genotype capital T capital T small T small T. Mendel ने क्या किया कि पहले एक्सपेरिमेंट में उन्होंने टॉल प्लांट को एज अ फादर यानी कि मेल पेरेंट डिनोट किया, मतलब माना अपने एक्सपेरिमेंट में, यानी कि इसके एंथर्स को लिया, और ड्वार्फ प्लांट को मदर प्लांट यानी कि फीमेल प्लांट ट्रीट किया। इसीलिए इन्होंने क्या किया कि जो ड्वार्फ प्लांट था यानी कि जो बौने प्लांट थे उसका इमेस्कुलेशन कराया, यानी कि एंथर्स को रिमूव कर दिया, रिमूव दी एंथर्स। ठीक है, remove the anthers from dwarf plant. और उसके साथ साथ इसका क्या कराया, पहले इमेस्कुलेशन then bagging. बैगिंग क्यों कराई, क्योंकि कोई अनवांटेड एंथर आकर इसको पॉलिनेट ना कर दे। ठीक है, तो भाई इन्होंने क्या किया कि जो टॉल प्लांट था, यहाँ पर जो टॉल प्लांट था, ये है हमारा टॉल प्लांट, ये हमारा जो टॉल प्लांट है, इससे एंथर लिए, इसके एंथर्स को, जैसे कि ये हमारा, इसके पॉलिन्स को, नॉट एंथर, एंथर के अंदर पॉलिन्स होते हैं, ठीक है, तो इसके पॉलिन्स को, जैसे ये, ये एंथर है, ये वाला पोर्शन, हम्म, इसके ऊपर इसमें ही होते हैं पॉलिन्स होते हैं, तो इनको ट्रांसफर कर दिया, ठीक है, किस पर, ड्वार्फ प्लांट के स्टिग्मा पर, ड्वार्फ प्लांट के स्टिग्मा पर, ये स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, ठीक है, लिख देती हूँ।
Stigma, style and this is ovary. ठीक है, इस पर ट्रांसफर कर दिया। अब हम इसको बना देते हैं व्हाइट कलर से, यहाँ पर इसको ट्रांसफर कर दिया, सिंपली इसको ट्रांसफर कर दिया। तो कोई एक एंथर जो था उसमें क्या हो गया, जर्मिनेशन हुआ। एक एंथर नहीं पॉलन, एक पॉलन में जर्मिनेशन हुआ, ठीक है, एंथर से पॉलन्स को ट्रांसफर किया, उसमें जर्मिनेशन हुआ और उसके पश्चात क्या हुआ, उसके बाद बनी पॉलन ट्यूब, और वो पॉलन ट्यूब यहाँ से होती हुई ओवरी तक पहुँची। अब ओवरी के अंदर था ओव्यूल और ओव्यूल के अंदर था एम्ब्रियो सैक। डिटेल में समझ रहे हैं ना, इसलिए जरूरी है। और ये जो हमारा एम्ब्रियो सैक है कुछ इस प्रकार का है। यहाँ पर ऊपर जो है ये तीन होती हैं एंटीपोडल सेल, ये हैप्लॉइड है, सेंटर में होते हैं पोलर न्यूक्लियाई जो कि डिप्लॉइड है, और यहाँ पर होती हैं हमारी दो साइड में सिनर्जिड सेल, और ये होता है हमारे एग सेल, ये भी तीनों हैप्लॉइड होती हैं। तो जब ये पॉलन ट्यूब जो है ये पहुँचती है ओव्यूल तक, तो यहाँ पर जो पॉलन सेल होती है उसकी जो जर, जर्मिनेटिव सेल, जो जर्मिनेटिव सेल होती है वो क्या हो जाती है, उसमें माइटोटिक डिवीजन होता है। कौन सा डिवीजन होता है? माइटोटिक। क्यों? क्योंकि जो पॉलन है वो यहाँ पर हैप्लॉइड है, माइटोटिक डिवीजन से यहाँ पर दो मेल गैमीट बनते हैं, मेल गैमीट्स बनते हैं, ठीक है। तो अभी कहोगे कि तो डबल फर्टिलाइजेशन बता रही हूँ, यहाँ पे जरूरी है बच्चों। तो ये जो मेल गैमीट जो होता है इसने इसको फर्टिलाइज कर दिया एग को, और ये जो है दूसरे वाले ने इसको फर्टिलाइज किया। अब हम यहाँ पे ये चीज ज्यादा डिस्कस नहीं कर रहे हैं। तो एग को स्पर्म, स्पर्म ने, एक स्पर्म ने जब एग को फर्टिलाइज किया, ठीक है, किसके स्पर्म ने, किसके एग को, टॉल प्लांट के स्पर्म ने ड्वार्फ प्लांट के एग को फर्टिलाइज किया। उसके बाद क्या हुआ, ये जो ओव्यूल जो था वो पूरा प्रोसेस जो ओव्यूल जो था कन्वर्ट हो गया शीट में, ठीक है, फ्रूट आ गया, शीट मिल गया। अब ये जो शीट था जब इसको ग्रो किया ठीक है, जब इस शीट को ग्रो किया तो रिजल्टेंट जो प्लांट आने थे, माता पिता दोनों कैसे थे, एक टॉल था एक ड्वार्फ था। हमें लगा ब्लेंडिंग होगी, बीच का स्टेम हाइट आएगी, लेकिन नहीं, क्या हुआ, जितने भी ऑफ स्प्रिंग थे वो सब टॉल निकले। यानी कि अगर हम यहाँ पर देखें एफ वन जनरेशन में जितने भी ऑफ स्प्रिंग थे, जब हम प्योर लाइन, एक मिनट बच्चों, जब हम प्रो-, प्योर लाइन के बीच में क्रॉस पॉलिनेशन कराते हैं यानी क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन कराते हैं, तो उससे जो संतानें बनती हैं उनको हम कहते हैं एफ वन जनरेशन यानी कि फीलियल जनरेशन। तो जितने भी ऑफ स्प्रिंग थे, जब हमने टॉल और ड्वार्फ के बीच में क्रॉस कराया, यानी कि कैपिटल टी और स्मॉल टी के बीच में, स्मॉल टी स्मॉल टी के बीच में क्रॉस कराया बच्चों, यहाँ पर ये एल एल है जो रिस्पॉन्सिबल है, ये एल एल है जो रिस्पॉन्सिबल है स्टेम की हाइट के लिए, ठीक है। तो जब क्रॉस कराया तो जितने भी बच्चे यहाँ पे ऑफ स्प्रिंग थे ना वो सब टॉल थे, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ, ये जो टॉल प्लांट था गैमीट में यहाँ पर केवल एक, क्योंकि सेम गैमीट बने, कैपिटल टी वाला एल एल आया, यहाँ पर स्मॉल टी वाला एल एल आया। तो जब इन दोनों का फ्यूजन हुआ तो जो जीनोटाइप था, जो जीनोटाइप था वो था कैपिटल टी स्मॉल टी, यानी कि जो ऑफ स्प्रिंग में जीनोटाइप आया, प्रोजेनी में जीनोटाइप आया, वो था कैपिटल टी स्मॉल टी। यहाँ पर बच्चों ये जो कैरेक्टर था, ये जो एक्सप्रेशन था स्मॉल टी का, ये एक्सप्रेस्ड नहीं हो पाया, तो जो ऑफ स्प्रिंग थे वो हमें सारे टॉल मिले। ठीक है, हम इसलिए डिटेल में समझ रहे हैं इस चीज को। जितने भी ऑफ स्प्रिंग्स थे वो कैसे थे बच्चों, यहाँ पर टॉल। ठीक है, इन दोनों में जो क्रॉस कराया तो सारे ऑफ स्प्रिंग्स कैसे थे, टॉल, कैपिटल टी, और जो ऑफ स्प्रिंग था, जो प्रोजेनी था, उसका जो फिनोटाइप था वो था capital T small T. Mendel को लगा यहाँ पे कुछ गड़बड़ तो नहीं है, तो मेंडल ने क्या किया, मेंडल ने अपने नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट में मेंडल ने रेसिप्रोक कर दिया। ठीक है, रेसिप्रोकल क्रॉस कराया, यानी कि इस बार मेंडल ने टॉल को एज अ फीमेल पेरेंट लिया, यानी कि माँ के तौर पे लिया, और ड्वार्फ प्लांट को इस बार फादर के तौर पर लिया। और इस बार जो इमेस्कुलेशन हुआ वो टॉल प्लांट का हुआ। परंतु बच्चों यहाँ पे जो रिजल्ट्स थे वो सब सेम थे, यानी कि जो ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस हुए थे वो सब टॉल थे। ऐसा सिर्फ इसके साथ नहीं, बल्कि जितने भी उन्होंने फिर क्रॉस कराए उन सब में ये जो डोमिनेंट ट्रेट आप देख रहे हो ना, एफ वन जनरेशन में हमें ये वाले देखने को मिले।
ठीक है, इन सब क्रॉसेस के बीच में। तो मेंडल ने यहाँ पर कहा कि यहाँ पर कुछ ना कुछ तो है जिसकी वजह से ये कैरेक्टर जो है ये छिप गया है, ये यहाँ पर या तो पूरी तरह से खत्म हो चुका है और टॉल प्लांट्स हमें देखने को मिल रहा है। ये डोमिनेंट ऐसे कैरेक्टर को जो एफ वन जनरेशन में दिख रहा था उसको नाम दिया डोमिनेंट, और जो नहीं दिख रहा था उसको रिसेसिव। यानी कहने का मतलब है कि जो कैरेक्टर, जो ट्रेट एक्सप्रेस हुआ था उसके फैक्टर को मेंडल ने फैक्टर यूज किया था, उस एलिल को नाम दिया गया डोमिनेंट, और जो एक्सप्रेस नहीं हो पा रहा था उसको नाम दिया गया रिसेसिव। फिर आगे जाके मेंडल ने क्या किया बच्चों, ये यहाँ पर मेंडल की एक बात समझ में आई कि यहाँ पर एक्सप्रेस नहीं हो पाया, तो मेंडल ने क्या किया, ये जो एफ वन जनरेशन के ऑफस्प्रिंग्स थे, जो प्रोजेनीज थे, उनके बीच में सेल्फिंग कराई, ठीक है, सेल्फिंग कराई। चलिए अब इसको समझते हैं। इससे निकल के आएगा मेंडल का दूसरा नियम। यहाँ पर इन्होंने क्या कराया, उन प्रोजेनी के बीच में सेल्फ पॉलिनेशन। सेल्फ पॉलिनेशन क्या है कि एक सिंपल प्लांट है, ये, अ, ये जो है हेटेरोजाइगस है। उस टाइम पे मेंडल को नहीं पता था, हमें इस टाइम पे पता है हेटेरोजाइगस टॉल है, ठीक है। इन्होंने क्या कराया, इसका genotype capital T small T है। इन्होंने क्या कराया, एक प्लांट के जो फ्लावर हैं उसमें एंथर भी है और फीमेल पार्ट भी है, ठीक है, उन दोनों के बीच में सेल्फ पॉलिनेशन होने दिया, ठीक है। तो ये जो प्लांट है इसमें जो मेल गैमीट बनेगा यानी कि जो स्पर्म बनेगा वो दो प्रकार का बनेगा, क्योंकि वो हेटेरोजाइगस है, वो दो प्रकार का बनेगा, एक ऐसा जिसपे कैपिटल टी एल एल होगा और एक ऐसा जिसमें स्मॉल टी एल एल होगा। और जो एग्स बनेंगे, जो एग्स बनेंगे वो भी दो प्रकार के बन सकते हैं, एक ऐसा जिसमें कैपिटल टी होगा और एक ऐसा जिसमें स्मॉल टी एल एल होगा, ठीक है। तो नॉर्मली जब इनके बीच में क्रॉस कराया गया, देखो capital T small T, capital T small T, दो प्रकार के गैमीट बने मेल में भी और दो प्रकार के गैमीट बने फीमेल में भी। तो अगर हम नॉर्मली इनके बीच में क्रॉस करा दें capital T capital T capital T small T small T capital T small T small T, normal भी हम ऐसे निकाल सकते हैं, लेकिन हमारे पास एक सबसे इजी तरीका है, वो है पुनेट स्क्वायर। यहाँ पर हमने क्या किया कि एक पुनेट स्क्वायर बनाया जिसको दिया था पुनेट नाम के एक साइंटिस्ट ने, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर हमने इन गैमीट्स को रखा, यहाँ पर हमने इन गैमीट्स को रखा capital T small T capital T small T. इसको हमने मान लिया मेल गैमीट, मतलब इसको हमने मान लिया फादर के गैमीट्स और मदर के गैमीट्स को हमने ले लिया, यानी कि हम यहाँ लिख सकते हैं एग्स और यहाँ पर हम लिख सकते हैं स्पर्म्स। ठीक है, तो यदि कैपिटल टी को कंटेन करने वाला स्पर्म फ्यूज करेगा कैपिटल टी को कंटेन करने वाले एग के साथ, तो जीनोटाइप ऑफ स्प्रिंग का ये होगा। इसके अलावा कैपिटल टी को कंटेन करने वाला एग फ्यूज करेगा स्मॉल टी को कंटेन करने वाले एग के साथ, तो जीनोटाइप कुछ ये होगा। और यहाँ पर भी ये कंडीशन आएगी, लेकिन स्मॉल टी को कंटेन करने वाला एग अगर फ्यूज होगा कैपिटल टी को कंटेन करने वाले स्पर्म के साथ, तो हमें ये रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर हम बच्चों क्या देख रहे हैं, जरा आप ध्यान से देखो। यहाँ पर जो हमने ये पुन्नेट स्क्वायर का यूज किया है, यहाँ पर बच्चों ये वाला जो है, ये वाला जो ऑफस्प्रिंग है, ये है टॉल, ये है होमोजाइगस, होमोजाइगस टॉल। ये कैसा है? हेटेरोजाइगस। ये दोनों कैसे हैं? जाइगस टॉल। और यहाँ पे सबसे आश्चर्य की बात बच्चों क्या हुई, जो ये वाला ऑफस्प्रिंग है इसका जीनोटाइप हम देख रहे हैं, लेकिन फिनोटाइप क्या होगा? ये ड्वार्फ होगा। यानी कि जो माता-पिता टॉल थे, यानी कि जो माता-पिता टॉल हैं, उनका बच्चा एक ऐसा प्रोड्यूस हो रहा है जो उनके माता-पिता के में ए दो में से एक के जैसा था। तो यहाँ पे जो कैरेक्टर छुप गया था एफ वन जनरेशन में, वो कैरेक्टर हमें देखने को मिला एफ टू जनरेशन में। यानी कि हमें यहाँ पे क्या देखने को मिला? होमोजाइगस ड्वार्फ, ड्वार्फनेस होमोजाइगस में ही आएगी। तो ये क्या होमो, होमोजाइगस टॉल, ये कैसा है? डोमिनेंट। हम इसको बोलते हैं होमोजाइगस डोमिनेंट, हेटेरोजाइगस डोमिनेंट और होमोजाइगस रिसेसिव। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर रेशियो देखते हैं, क्योंकि रेशियो भी हमसे पूछ लेते हैं, तो बच्चों यदि हम देखें फिनोटाइप यानी कि दिखता कैसा है, आगे करते हैं फिनोटाइप।
फिनोटाइप। तो यहाँ पर हमें सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात हमें क्या देखने को मिली, यहाँ पे हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये देखने को मिली कि जो कैरेक्टर एफ वन जनरेशन में छुप गया था वो कैरेक्टर हमें यहाँ पर देखने को मिला। ठीक है, इससे मिलती है हमें लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर फिनोटाइप और जीनोटाइप की। तो इन चारों में यदि आप देखो, इन चारों में, इन चारों ऑफस्प्रिंग्स में तीन कैसे हैं, टॉल, और एक कैसा है, ड्वार्फ। तीन लंबे हैं, एक बौना है। तो फिनोटिपिक रेशियो कितना हुआ यहाँ पे, फिनोटिपिक रेशियो हुआ थ्री रेश टू वन। हम कैसे लिख सकते हैं, तीन बट्टे चार और एक बटे चार। ठीक है, इसके अलावा यदि आप जीनोटाइप यहाँ पर देखते हो बच्चों, जीनोटाइप आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है, genotype capital T capital T को कंटेन करने वाला एक, कैपिटल टी स्मॉल टी को कंटेन करने वाले दो, और स्मॉल टी स्मॉल टी को कंटेन, एलिल्स को कंटेन करने वाले जीनो, अ, ऑर्गेनिज्म एक। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं capital T capital T is equal to one upon four, capital T small T two upon four और small T small T one upon four. ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप जीनोटाइप देखो तो क्या होगा, जीनोटाइप यानी कि जो जेनेटिक मेकअप है। ठीक है, one raise to two raise to one, ये आपको याद रखना है बच्चों, इंपॉर्टेंट है, ये पूछ लिए जाते हैं एफ टू जनरेशन में मोनोहाइब्रिड, मोनोहाइब्रिड क्रॉस का फिनोटिपिक, फिनोटाइप रेशियो बताएँ तो वो है three raise to one, genotype ratio बताएँ one raise to two raise to one. ठीक है, ये हमें याद रखना है। ठीक है, तो बच्चों इससे हमें मिली लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, यानी कि हमें यहाँ पे क्या मिलता है, इसको हम कहते हैं प्योरिटी ऑफ गैमीट्स भी कहते हैं बच्चों। तो लॉ ऑफ डोमिनेंस क्या था और लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चों यहाँ पर लॉ ऑफ डोमिनेंस की। किसकी हम बात करेंगे यहाँ पर, लॉ ऑफ डोमिनेंस की। तो लॉ ऑफ डोमिनेंस क्या है देखो, in a dissimilar pair of allele, जो कि देखो यहाँ पर अगर आप देखो कैपिटल टी स्मॉल टी, ये दोनों क्या हैं, डिसिमिलर हैं। तो in a dissimilar pair of alleles one allele dominant the expression of other allele. ये कह रहे हैं कि एक एलिल अगर यहाँ पर देखो बच्चों, यहाँ पर डिसिमिलर पेयर है किसका? एलिल्स का। मेंडल ने फैक्टर यूज किया था, ठीक है, डिसिमिलर पेयर है एलिल्स का, तो इसमें क्या होगा, एक एलिल जो है वो एक्सप्रेस्ड होगा, वो एक्सप्रेस होगा, ठीक है, दूसरा एलिल हाइड हो जाएगा, उसका एक्सप्रेशन जो है वो हाइड हो जाएगा। तो ये एक्चुअली कर क्या रहा है, कैपिटल टी एलिल जो है वो स्मॉल टी के एक्सप्रेशन को रोक रहा है, तो स्मॉल टी एक्सप्रेस नहीं हो पा रहा है एफ वन जनरेशन में। तो यहाँ पर एनसीईआरटी में कहा गया है कि characters are controlled by factor, जिसको आगे जाके जीन कहा गया था। Factors occurs, occur in pairs, जैसे कि हमने यहाँ पर देख लिया क्योंकि ये डिप्लॉयड है और ये किसमें होते हैं फैक्टर्स, पेयर्स में होते हैं, यानी कि जीन जो होते हैं वो पेयर में होते हैं, जिनको हम एलिल कहते हैं। Contrasting pair of gene is the alternative form of, uh, allele is the alternative form of allele, ठीक है। In a dissimilar pair of factor one member of pair dominant, ठीक है, the other. यहाँ पर सेम बात है कि यहाँ पर कैपिटल टी जो है वो स्मॉल टी को एक्सप्रेस नहीं होने दे रहा है और खुद एक्सप्रेस हो जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर यही चीज ये कह रहे हैं एफ टू, यही चीज कह रहे हैं डोमिनेंट के बारे में, ठीक है। अब आती है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। तो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन यहाँ पर देखो बच्चों, हमने क्या देखा था लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में कि जो कैरेक्टर जो था डार्क, यानी कि स्टेम हाइट जो थी या बौने प्लांट जो थे उस वो नहीं मिले थे हमें कहाँ, एफ वन जनरेशन में कोई भी ड्राफ्ट प्लांट हमें नहीं मिला था, ड्राफ्ट प्रोजेनी हमें नहीं मिला था। लेकिन जब हमने एफ वन जनरेशन के टॉल प्लांट्स को क्या कराया, उनकी सेल्फिंग कराई, दोनों ही जो पेरेंट्स थे वो कैसे थे, वो टॉल थे, लेकिन फिर भी उनके जो ऑफ स्प्रिंग थे 75 ऑफ स्प्रिंग तो अपने माँ-बाप की तरह ही टॉल थे, लेकिन 25% यानी कि 25% ऑफ स्प्रिंग यहाँ पर हमें ड्राफ्ट मिले, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि ड्यूरिंग गैमीट फॉर्मेशन जो एलिल है, यानी कि गैमीट फॉर्मेशन के टाइम पर जो एलिल का पेयर है वो क्या हो जाता है, एक दूसरे से सेग्रीगेट हो जाता है, अलग हो जाता है, जिसकी वजह से एक गैमीट के पास सिर्फ एक ही एलिल आ पाता है।
ठीक है, क्या होता है कि जब गैमीट का फॉर्मेशन हुआ कैपिटल टी स्मॉल टी, तो यहाँ पर जैसे कि हमने मियोसिस में देखा था, मियोसिस होती है, ठीक है, तो क्या होता है, होमोलोगस क्रोमोसोम का जो पेयर होता है वो अलग हो जाता है, जिसकी वजह से क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाता है, ठीक है। और एलिल, और जो एलिल्स है वो कहाँ पर है, क्रोमोसोम के ऊपर है, ठीक है, तो क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाता है, इसलिए जो एलिल है, इसलिए हर गैमीट को एक कैरेक्टर का सिर्फ एक ही एलिल मिलता है, दोनों पेयर्स नहीं मिलते, ठीक है। तो ये कहती है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। तो अगर हम यहाँ पर देखें, parents contain two allele during gamete formation, factors और एलिल, फैक्टर्स ऑफ फैक्टर और alleles of a pair segregate from each other that a gamete res-, uh, receive only one of the two factor. A homozygous parent produce all gamete that are similar. सही बात है, अगर कैपिटल टी कैपिटल टी है तो यहाँ पर अगर ये अलग भी होंगे तो जितने भी गैमीट बनेंगे उन सब में कैपिटल टी होगा या स्मॉल टी स्मॉल टी होगा। ये होमोजाइगस है तो ये अगर अलग भी होंगे तो जितने भी गैमीट होंगे उनमें स्मॉल टी होगा। लेकिन अगर हेटेरोजाइगस कंडीशन है तो one produce homozygous, one produce two kind of gametes each having one allele with equal proportion. तो बच्चों ये था हमारा आज का लेक्चर। आगे के आगे, आ, आगे हम नेक्स्ट लेक्चर में जानेंगे मोनो है। आज हमने क्या जाना, हमने जाना कि जेनेटिक्स क्या है, मेंडल कौन थे, पी प्लांट को क्यों चूज किया, और मेंडल का पहला एक्सपेरिमेंट, मेंडल का एक्सपेरिमेंट जो था मोनोहाइब्रिड क्रॉस, जिससे निकली थी हमारी two laws, law of dominance and law of segregation. Next lecture में हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को और आगे, आगे के टॉपिक्स को। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में।